Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आज हम अपने इस वीडियो पर GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। साथियों, जो आपके अभी 27 जून को जो एग्ज़ाम होना है उसके लिए आपको ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो आप ये क्वेश्चन को ध्यान से याद कीजिएगा और ध्यान से अपने नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको आगे जो आपके पेपर होना है 27 तारीख को, उसमें आपको देखने को वो मिल सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन आर्मी में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है साथियों। तो चलिए अब वो क्वेश्चन की ओर मैं आपको ले चलता हूँ कि वो कौन-कौन से क्वेश्चन हैं, और आप ध्यान से इस क्विज को खेलिएगा। और साथियों, आपको एक लास्ट में क्वेश्चन भी दिया जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। यदि साथियों आपके इन क्वेश्चनों में से पूरे में से पूरे सही निकलते हैं तो आप कमेंट्स कीजिएगा कि आपके पूरे में से पूरे सही हैं करके, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ठीक है साथियों, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी भारत की कौन सी है? आपको ऑप्शन दिया हुआ है यमुना नदी, गंगा नदी, सतलज नदी, ब्रह्मपुत्र नदी। साथियों, एक बार क्वेश्चन को आप ध्यान से और पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, ठीक है। तो साथियों, भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा, ठीक है। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। साथियों, इसकी लंबाई भी पूछा जाता है कभी-कभी, तो इसकी लंबाई कितनी होती है? पच्चीस पच्चीस, ठीक है। ये इसको याद रखिएगा, इतनी इसकी लंबाई होती है, ठीक है साथियों। तो पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, भारत द्वारा प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह कौन सा था? ठीक है, पहला है चंद्रयान, दूसरा आर्यभट्ट, तीसरा मंगलयान और चौथा है इनमें से कोई नहीं। भारत द्वारा प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह कौन सा था? ठीक है साथियों, आप सभी को पता होगा सबसे पहला तो अपना कौन सा था? आर्यभट्ट था, ठीक है। सबसे पहला आर्यभट्ट था अपना, ठीक है। इसकी जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? उन्नीस अप्रैल, उन्नीस अप्रैल 1975। ये भी पूछा जाता है, आप इसको याद कर लीजिएगा कि इसकी स्थापना या इसकी शुरुआत कब से हुई थी, और, आ, 19 अप्रैल 1975 को, ठीक है। ये क्वेश्चन एक और टाइप से पूछा जाता है कि भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह कौन सा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को याद कीजिएगा, भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह कौन सा है? तो पहला वैज्ञानिक उपग्रह कौन सा था? आर्यभट्ट। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? नंबर दूसरा। थर्ड क्वेश्चन है साथियों, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? साथियों, ये क्वेश्चन इंडियन आर्मी की जीडी के पेपर में पूछा गया है, ठीक है।
दो बार पूछा गया इंडियन आर्मी की जीडी के पेपर में, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद जरूर कर लीजिएगा। ये ऐसे स्थित वाले कोई भी मंदिर जो है, मंदिर जरूर पूछता है आर्मी के पेपर में, कौन सा मंदिर कहाँ पर है। इस टाइप क्वेश्चन आप जरूर से याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं हर एक एग्जाम में, ठीक है। क्वेश्चन आपको इस प्रकार है, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं तिरुचिरापल्ली, डिगबोई, मदुरई और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो है प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर आपको देखने को मिलेगा मदुरई में। अब साथियों मदुरई कहाँ पर है? मदुरई है तमिलनाडु पर, ठीक है। तमिलनाडु ये भी याद रखना है, कभी-कभी यहाँ पे मदुरई के स्थान पर तमिलनाडु भी दे सकता है, तो आप तमिलनाडु याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर शिव पार्वती जी की पूजा की जाती है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है साथियों। हिंदू धर्म से रिलेटेड है ये मंदिर, कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि मदुरई मीनाक्षी मंदिर जो है कि किस धर्म के लिए प्रख्यात है, तो आप हिंदू धर्म में वो टिक कीजिएगा, ठीक है साथियों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? मदुरई। चौथा क्वेश्चन है साथियों, हेमावती नदी किसकी सहायक नदी है? हेमावती जो नदी है किसकी सहायक नदी है? आपको ऑप्शन दिए हुए हैं यमुना, गंगा, कावेरी, गोदावरी, ठीक है। आपको ऑप्शन दिए हुए हैं। तो साथियों जो हेमावती नदी है जो गोदावरी नदी की सहायक नदी है, ठीक है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? नंबर चौथा नंबर का इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गोदावरी, ठीक है। नदी के ऊपर से भी आपके क्वेश्चन आते हैं आर्मी के पेपर में, तो नदी भी आप जरूर से याद कर लीजिएगा। बीवी का मकबरा किस शासक ने बनाया था? हिस्ट्री का क्वेश्चन है ये, हिस्ट्री का बहुत ही अच्छा जोरदार क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन आर्मी के पेपर में आने की फुल संभावना रहती है। आपको ऑप्शन दिए हुए हैं शाहजहाँ, औरंगजेब, शाह आजम शाह और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों बीबी का मकबरा जो है, सबसे पहले इसकी थोड़ी सी डिटेल में आपको दे देता हूँ, उसके बाद इसका आंसर बताऊँगा। सब आपको सभी को पता है साथियों, शाहजहाँ ने अपनी शाहजहाँ ने एक मिनट रुकिए साथियों, हाँ शाहजहाँ जो था इसने अपनी बेगम मुमताज़ की याद में, ठीक है, मुमताज़ की याद में ताजमहल बनवाया था, ठीक है, ताजमहल इसने बनवाया था। तो इसी की देखा सीखी साथियों औरंगजेब का जो बेटा था, कौन था औरंगजेब का बेटा? अमित आजम शाह औरंगजेब का बेटा था, है ना। तो इसका बेटा था और औरंगजेब, औरंगजेब का बेटा कौन था? शाह आजम शाह, ठीक है। तो इसने साथियों जो शाहजहाँ का जो पोता था, इसने अपने आ, मतलब शाहजहाँ से प्रेरित होकर उसकी देखा सीखी अपनी माँ, अपनी माँ मतलब औरंगजेब की पत्नी, औरंगजेब की पत्नी के लिए बीवी का मकबरा बनवाया था। किसने? अपनी माँ दिलराम बानो बेगम, ये भी याद रखिएगा, इसकी पत्नी का नाम क्या था? दिल दिल दिलराम बानो बेगम की याद में बीवी का मकबरा बनवाया था। तो ये इतने क्वेश्चन इससे बनते हैं, ठीक है साथियों।
तो ये शाहजहाँ का बेटा औरंगजेब था, औरंगजेब का बेटा आजम शाह था, मतलब शाहजहाँ का कौन था? पोता था। इसने अपनी माँ दिलराम बानो बेगम की याद में, दिलराम बानो बेगम की याद में बीवी का मकबरा बनवाया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साथियों? आजम शाह। तो ये तीसरा नंबर का इसका आंसर हो जाएगा आजम शाह। नंबर का क्वेश्चन है साथियों, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? ये मतलब कौन सा शहर किस नदी के तट पर स्थित है, ये क्वेश्चन भी आर्मी के पेपर में बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपको ज़्यादा मार्क्सिंग करना है आर्मी के पेपर में, सबसे पहले आपको मंदिर याद करना है, ठीक है। मंदिर हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। और नंबर दूसरा कि कौन सा शहर किस नदी के तट पर स्थित है, ये दो क्वेश्चन आपको हर एक आर्मी के पेपर में देखने को मिलेंगे, ठीक है साथियों। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप जरूर से याद कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपको दिख रहा है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है। तो साथियों नासिक जो है गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। नासिक जो है गोदावरी नदी, गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है साथियों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर तीसरा गोदावरी। साथियों प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप उपनाम से किसे जाना जाता है? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप के नाम से किसे जाना जाता है? ठीक है साथियों, इंग्लैंड को, स्विट्ज़रलैंड को, नीदरलैंड को, इसराइल को। इसके पहले एक डिटेल मैं आपको देता दे देता हूँ साथियों कि प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप कहा जाता है स्विट्ज़रलैंड को। इसका आंसर होगा स्विट्ज़रलैंड। इसके थोड़ी सी डिटेल है। अब क्यों कहा जाता है? क्योंकि साथियों 1870 ईस्वी में, 1870 में प्रसिद्ध लेखक लेख Leslie Stephen, Leslie Stephen, Leslie Stephen जो है कि स्विट्ज़रलैंड की यात्रा की थी इन्होंने। तो स्विट्ज़रलैंड की यात्रा के बारे में यूरोप के खेल के मैदान में एक किताब लिखी थी, ठीक है, एक किताब लिखी थी, उसी के कारण इसको प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप के नाम से जाना जाता है स्विट्ज़रलैंड को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साथियों? स्विट्ज़रलैंड, ठीक है। आठवें नंबर क्वेश्चन है साथियों, लक्षद्वीप समूह स्थित है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आर्मी में बहुत पूछे जाते हैं, लक्षद्वीप समूह के बारे में, मतलब कौन सा क्या है करके। ये क्वेश्चन भी आपको बहुत देखने को मिलेंगे इंडियन आर्मी के पेपर में, ठीक है। आपको पूरे मैं क्वेश्चन बताते जाता हूँ साथियों को कौन से पेपर आना है कौन सा नहीं आना है करके, मतलब इतना तो ऐसा सिक्योर तो नहीं है कि ये आएंगे ही आएंगे, बट आने की संभावना पूरी रहती है ऐसे क्वेश्चनों के, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन है लक्षद्वीप समूह स्थित है बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, हिंद महासागर, इनमें से कोई नहीं, ठीक है साथियों। तो इसका आंसर आपका रह जाएगा लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा नंबर दूसरे का, ठीक है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई थी? ठीक है, तो प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई थी? आपको ऑप्शन दिए हुए यूनान, ग्रीस, नीदरलैंड और नॉन ऑफ this, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है कि इसका आंसर क्या है करके, ठीक है। और साथियों यदि आपके पूरे में से पूरे क्वेश्चन सही निकले होंगे तो आप कमेंट्स पर हमको बताइएगा कि आपके पूरे सही हैं, जितने भी सही होते हैं आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है साथियों। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन पर देना है। साथियों I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। साथियों सभी को ये क्वेश्चन प्रोवाइड हो सके। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। साथियों हम हमारे चैनल पर इंडियन आर्मी की बहालियाँ, जो बहालियाँ आना है, टी आर्मी हो, कुछ भी हो, जो भी जॉब अलर्ट रहते हैं उसके हम लेकर आते हैं। और जो इसके इंडियन आर्मी के जो पेपर की जो important G K G S question रहते हैं वो भी हम लेकर आते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है। और हम इंडियन आर्मी के ओरिजिनल पेपर भी जल्दी लेकर आने वाले हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Jai Hind, जय भारत।